सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूस चानल को और बेल आइकन को तबाएगे लेटिस न्यूस सबसे पहले पाने के लिए सोनी पर प्रसारित होने वाले कॉमेडी शो दे कपल शर्मा शो का हर कोई दिवाना है बता दे कि कपल शर्मा अपनी कॉमेडी शो से हर किसी को हसाते हैं कपल के फैन्स आम दर्शक ही नहीं बलकि कई फिल्मी सितारे भी हैं जानिमानी सिंगर लता मंगेशकर ने कई बार कपल शर्मा और उनके शो की ट्विटर पर तारीफ भी की है दीपी का पादुकोन प्रियांगा चोपरा जैसे कई सितारे कपल शर्मा के शो की मीडिया इविंस में तारीफ करते रहते हैं बता दे कि कपल शर्मा को उनकी हुनर के लिए वोल्ल बुक आफ रिकॉर्ड्स ने पॉपलर कॉमेडियन चुना है हाला कि कपल को हाल ही में जो खुशी मिली है वह इन सब से बढ़कर है कपल शर्मा के करीबी सूत्रों के मुताबिक इन दिनों कपल शर्मा काफी खुश नजर आ रहे हैं इसका पहला कारण तो ये है कि उनका शो दो कपल शर्मा शो टी आर्पी के लिस में टॉप पर पहुंच चुका है इसके अलावा दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि उनको नीजी दिन्दगी में तरक्की मिली है करीबी सूत्रों की माने तो कपल शर्मा की पत्नी गिनी चत्रत प्रेगनेट है जल्द ही कपल शर्मा पापा बनने वाल है बता दे कि कपल शर्मा की मा इन दिरों मुंबई में है और आने वाले महमान की तैयारी कर रही है लेकिन अभी तक इस बारे में कपल शर्मा ने कोई भी आधिकारिक घोशना नहीं की है कपल और उनकी फैमली आने वाले नन्ने महमान को लेकर काफी खुश है साल 2018 में दिसंबर के महीने में कपल शर्मा और गिनी चत्रत की शादी हुई थी जिसमें टीवी के मशूर कलाकार के अलावा बॉलिवुड सितारे जैसे दीपिका और रनभीर भी शामिल हुए थे अगर आपको ये न्यूज पसंद आए तो लाइक और शियर करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करके ज़रू बताएं डेली द्राइक न्यूज के रिपोर्ट सब्सक्राइब कीजिये हमारा चैनल लेटिस्ट और इंड्रस्टिं न्यूज के लिए